मेरा नहीं है ये ये वाला काम लेकि ये देवर्ट ये ऐसा है ज़र से जाने लग गये हैं मेरे साथ आज यहाँ सारे वाटर फॉल एक और हम लोगों ने जाना है ठीक नीचे रोड से है रुचमाहदेव की दूरी एक किलो में हम लोग भी रुचमाहदेव सबसे पहले आप अभी का स्वागत है देवू उत्राखन के खूचरत से इन पहाडों से मेरे यूट्यूब चैनल कुस्पारावत ब्लॉग्स में अभी सामके सबाव पांच हो रहे हैं अज मेरे ब्लॉग के स्टार्टिंग काफी लेट से हो रही है और अभी मैं अपने कीचन गाडन में आ चुकी हूँ अभी इस वाली सवडे में जा रही हूं मैं यहां पर मैं लगाने वाली हूं मिर्ची की पॉल और मेरी वीडियो बन मैं वाली हूं मैं और आजिस क्योंकि आज़का था और उसके लागा दैरा तो ने किसी काम से गया था तो आज आगया है तो हमने यह पॉल का पॉल और द गा दिया में बात में दिखाती हूँ इसा फूल का पौल दल्q दल्डार लाधा मैंने मिर्च्छी पौल दल्डगार कही है यहां पड़े है और ब।क रख़ा है किसी ने और यह फूल का पौल यहां पर रख़ा है यह हुआमे पे शाला ओचे एंहरा हलो गळा हलो सब्सक्राइब जी के साथ बढ़ान के लिए घर जा रहे हैं हम लोग आरक हैं टॉप आली च्छत में यहां से मेरा महला अच्छे से कबर होता है और इस च्छत पे जी और दोनों जी सासु लोग बैठे वे इन लोगों ने मेंदी लगा के ऐसे सस दस के बैठ गे हैं हाई हाई दिखा तो जी जी ने कि लिए बर पाए, मेहनी लगा और जोस्तों बॉदों गूत मूंन और मैं जारी हूँ रुच महादेव मंदिर जारी हूँ तो हम लोग घर से जाने लगे हैं मेरे साथ आज है प्रियांसु अप्रियांसु की ममी पापा थोड़ा आगे चले गए हैं लेकिन हम पीछे पीछे जा रहे हैं दोनों के दोनों है लो कर दे और आजकल बारिस लगाता होए जारी है तो यहां देखो चत्टानों पर जहां देखो वहां पानी ही नजर आएगा यह सारा पानी ही आ रहा है उदर तक आजकल यहां सारे वाटरफॉल एक्टिव हो चुके हैं यहां पर हैं तीन बड़े-बड़े वाटरफॉल जो कि काफी खुबस्वत लग रहे हैं पर हम लोगोंने जाना है ठीक नीचे जाएं यह दो नदियों का संगम है वहां पर जाना है तो चली जल्दी जल्दी चलते हैं और रूच महदेव जाने के लिए अज सर्दालों की खुब बीड है यहां से रोड से है रूच महदेव की दूरी एक किलोमेटर की मेरी भावी लोग आ गए हैं तुम तफ़ा तो भावी जल्दी आ गए है रूच महादेव से हो और हम आप जा रहे हैं भावी जलो ठीक है तो आगे आगे अनीत और दीडी जा दीडी पर नाम तो यह दोनों तो ऐसे दो आड़े जासे की बाबा जी चले गए थे साथ बजे अर आप वह आपस भी आ चुके हैं तो चलिया जी हम लोग भी रूच महादेव में पहुंच चुके हैं और रूच महादेव में जो दो नदियों का संगम है एक है मननी और एक है खाम यानि एक मननी बुग्याल से आती है और एक खाम बुग्याल से आती है आज का इन दोनों का जलस्तर काफी बड़ा हुआ है रुसमादेब में सरदा लोंकी तो खूब भीड है और यहां पर फोटो सूट भी हो रहा है पादे में दर्सत करने से ही यादि गयाका ची के दर्सन हो जाते हैं तो महादेव में भी जल चड़ाने के नियम है या तो तीन लोठे या तो पांच लोठे या तो शात लोठे चिरल चड़ाने हैं यहां पे तो चलिया जी मैं भी एक बार पूजा अर्शन कर लेती हूं सबसे पहले तो नदी में जाती हूं हाथ मूँ दो लेती हूं और पूजा अर्शन कर लेते हैं उसके बाद मिलते हैं आपको लियुकों तो छेले जी हमने मंदिर में पुजा आर्चन कर ली है और अनिता लोग तो पूजा कर रहे हैं तो छेले जी हम लोग बहुत चुके हैं मन्रा माई के मंदिर में तो यहां भी एक बाद पूजा आर्चन कर लेते हैं तो मंदिना माई के मंदिर में भी हमारी पूजा संपन हो चुकी है और हम लोग जाने लगे हैं खर कोट माँआ रहे पर ना पर ना रहे तो यहां पर आर्गी है हिमान्चल से देवी मा की डोली और देवी मा की डोली जारी है रुछ महादेव में नहाने के लिए और रुछ महादेव में नहाने का तो बहुती महता है अच्छे लिए जी मेरुच महादेव से घर पहुंच चुकी हूँ और अपने गर में मैंने अभी बहुत सारा काम करना है साया दीदी रोदीदी और जेड़ जी भी आ रहे हैं कोटमा में तो उनसे भी मिल लेती हूँ एक बार